खेगा स्वागे था आप सभी कदा मस्टर साहब पे दोस्तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट मैं पहले बता दू इस वेकेंसी के बारे में बताने से पहले इंपॉर्टेंट अपडेट ये है दोस्तो कि अभी मैंने लगभग लगातार चार दिनों से लगभग चार कॉलेजेज में आपको वेकेंसी बता दी है बिहार के इंजिनियरिंग कॉलेज में बिहार इंजिनियरिंग कॉलेजेज में मैंने आपको बता दिया है ठीक है अब द छे से साथ लगबग कम भी हो सकते ज्यादा भी हो सकता लेकिन मेरा मेरी जानकाडी जहात तक है मैं बता दूंग कि पांच कम से कम छे से साथ engineering colleges में vacancy आ रही है colleges में vacancy आ रही है और ये सारी vacancy आपको सबसे पहले हमारे YouTube channel The Masters Lab पर मिलेगी ठीक है तो channel के साथ बने रही है updates आपको मिलते रहेंगे ज्यादा अगर आप update के लिए मतलब रहना चाहते हैं तो telegram channel का link नीचे मेरा video के description में दिया हुआ है उसमें आप जाके join कर लीजिए ठीक है तो मैं बना दे रहा हूं कि आपको within 7 days, 7 दिन के भीतर आपको 5-6 colleges में minimum आपको आने वाला है vacancy बिहार के engineering colleges में तो ये चीज आप समझ लीजिए कि ये बहुत important update है इसको ध्यार में रखना है चलिए अब आते हैं कि हमारा जो vacancy ये जो भी vacancy है ये हमारा vacancy कटिहार engineering college का है अभी मैंने कुछ दिन पहले ही, 2-3-4 दिन पहले ही मैंने कटिहार engineering college में आपको एक vacancy explore किया था अभी एक और vacancy इन्होंने generate किया है जो है Nats training का ठीक है Nats training का पद है और इस Nats training पद के लिए बिलकुल आपने जो thumbnail देखा है मैं जो भी thumbnail डालता हूँ, मैं fake thumbnail या आपको ध्यान भटकाने वाला या इस तरह का thumbnail नहीं डालता हूँ तो आपको इसमें b.tech और diploma दोनों holder के लिए संभावना है दोनों के लिए अलग-अलग post है, different different post है, b.tech और diploma दोनों के लिए और इसमें कोई exam नहीं है, सिर्फ और सिफ आपको एक interview देना है और आपका इसमें joining हो जाएगा 15,000 मैंने बताया है जो stipend मिलेगा, अब इसके लिए क्या rules है, कैसे आपका selection होगा और दूसरी चीज, किन-किन documents की आपको अवशक्ता पड़ेगी और तीसरी चीज मैं बता दूं कि इसमें किस-किस department में ये Nets training का पदा आया है तो मैं बता दूं दोस्तों लगभग सारे engineering department में इन्होंने दिया है तो मैं बता देखते हैं हम लोग इस vacancy को आगे की तरफ वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें documents को समझना बहुत important होता है कौन-कौन documents आपको लेके जाना है अगर आप वीडियो जैसे skip करते हैं या भगा के देखते हैं तो उसमें होता क्या है कि जो documents की जो चर्चाएं है अगर वो छूड जाती है तो फिर आगे दिक्कत है ठीक है अगर आपको इसका advertisement देखना है कहां से download करेंगे कैसे होगा वो सारी बाते में इस वीडियो में बताऊंगा पुछले स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह कटिहार engineering college जो है यह प्रिंस्पल साहब का email ID यह phone number दिया हुआ है यह vacancy announcement किया गया है electrical and electrical engineering triple E के लिए जो graduate जिनके पास qualification यानि के जो बी टेक किये हुए या बी जो किये हुए number of vacancy एक है दूसरा vacancy है civil engineering के लिए इसमें diploma चाहिए अगर आपने diploma कर रखा है तो आप इसमें apply कर सकते इसमें भी एक vacancy है तीसरा है mechanical engineering के लिए वो भी graduate यानि के बी टेक और बी के लिए है इसमें भी एक पद है ठीक है candidates जो walk-in interview में हमारे आएंगे वो candidate एपियर होंगे 28 नमंबर 2023 को सुबह 10 वजए आपको interview में स्वामिल होना है अब इसमें कौन-कौन से documents की जरूत पड़ेगी और कौन लोग apply करेंगे इसके लिए एक important rule है शर्त है आप direct नहीं जा सकते हैं नैट्स ट्रेनी के पद के लिए आपको registration करना पड़ता है कहा registration करेंगे कैसे registration करेंगे मैं सारा चीज़ बताऊंगा ठीक है direct आप document लेके जाएंगे आपको वापस कर दिया जाएगा आप नहीं दे पाएंगे interview ठीक है तो चलिए यहां पर देखिए इसके बादे में our documents क्या और मतलब और बाते क्या बताई गई हैं देखें दोस्तों यहां पर पहला शर्थ है कि candidate को आना है अपने cv और सारे original document के साथ ठीक है मैं बताऊंगा कौन कौन document आप लेके जाएगा दूसरा चीज़ कि candidate must passed out graduate within last five years मतलब कि आपके पास जो passing certificate होगा डिप्लोमा हो जाए बीटेक 2023, 2022, 2021, 2020 और 2019 इन चार पाँच सालों में अगर आपने बीटेक या डिप्लोमा किया है तब ही आप इसमें apply कर सकते हैं इन इस से पहले अगर आप हैं तो आपको apply नहीं किया आप invalid है आपके जो खतम कर दी जाएगी reservation policy जो है government of India की तरफ से reservation policy वोई follow होगा stipend जो है आपको जो graduate है बीटेक वाले उनको 15,000 मिलेगा और डिप्लोमा वाले को 10,000 मिलेगा पर मन्त ठीक है आपको interview देने के लिए कोई भी यात्री भत्ता नहीं मिलेगा या रहने का खर्च नहीं मिलेगा इंटर्वी होगा कहां तो इंटर्वी होगा कटियार engineering college कटियार हरदिया गंज नियर पलाई मिल चौक ठीक है इसका पीन नमबर यहाँ पे दिया हुआ है 854110 contact अगर आपको करना है तो प्रोफेसर सपन कुमार है असिस्टेंट प्रोफेसर जिनका contact नमबर यहाँ पे दिया हुआ इसको screenshot कर लीजिए आप इनसे contact कर सकते हैं अगर आपको कोई असुविदा हो रही है कोई जानकारी नहीं समझ में आ रहा है तो आप प्रोफेसर सपन कुमार जो assistant professor है इनका नमबर है 96430 85756 इसके आप contact कर सकते हैं अब सबसे important चीज़ सबसे important चीज़ जिसके बारे मे से मिलेगा मैं आपको बताऊंगा और यह information आप यहां से भी देख सकते हैं ठीक है अब मैं आपको original और principal सहाब का निकाला वा लेटर दिखा देता हूं ताकि आपको यह यकीन हो जाए कि यह vacancy fake नहीं है देखे दोस्तों यहाँ पे letter pad है principal सहाब का reference number 755 है यहाँ पे data 27 October को न 2310 का और यहाँ पे जो सपन कुमार सर है जो assistant professor है जिनसे आपको contact करना अगर कोई दिक्कत होता है यह नोडल officer है उन्हीं का sign यहाँ पे किया हुआ है ठीक है बाकी details जो मैंने बताई वही है अब आते है documents की तरफ दोस्तों तो documents में आपको क्या करना है documents में आपको 10th से लेके diploma अगर के लिए apply कर रहा है तो diploma या BTEC तक का सारा documents यानि के सारा mark sheet ठीक है पलस certificate यह आपके पास होना चाहिए अगर आप OBC से आते तो OBC certificate अगर आप SCST है तो आपको cast certificate की दरकार पड़ेगी अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो residential भी दख लीजिएगा और next होगा आपका Nats का आपका registration ID ठीक है यह सारा documents आपको original चाहिए पलस इसमें आपको दो फोटो चाहिए दो फोटो आपके पास होना चाहिए पलस एक आपका CV होना चाहिए जिसको resume बोलते हैं आप लोग curriculum वाइटे यह इतना चीज जो document है इस सारे documents का दोस्तों आपको 2 set जिरॉक्स कराना ह और 2 set जिरॉक्स करके इन सब पे self attested आपको करना है ठीक है तब ही जाके आपका documents का list complete होगा अब Nats ID बनेगा कहां से तो Nats ID के लिए आप Google पे type करिएगा Nats वहां से आपको Nats का website आएगा वहां पे registration आपको करना होगा वहीं से आपको ID download करना होगा format में वहां पे photo भी upload करना होता है बहुत सारी जानकारी आपको देनी होगी और वहां registration करने से एक फाइदा ये होगा कि भविस में कोई भी vacancy government में आएगी या जिस छेतर के आप रहने वाले या जो भी आप select कीजिएगा वो आपके email ID पे message भेजते रहेंगे कि आपके ये vacancy आ गई है आप इसको जो ह मौका है नैट्स ट्रेनी के पत पर काम करते हुए आगे की प्रिपेशन करने के लिए आगे की तैयारी करने के लिए ठीक है तो इसके लिए आप जरूर से जरूर अपलाई करें और लोगों तक इसको जरूर शेयर करें और मैंने जैसा की बताया अभी within seven days बहुत सारी vacancy आन धर को किया लोगन चाहिए धंज तक बाढ़ा ब्स गवाभवे विए में के लिए यज़ है लोगने प्लेश थान आप प्रिए लोगने जयरे इता है यह नवाए लोगने चिहारा शेंजा सुझ सबग्वारे जिए लोगने सब्सक्राव जिए लोगने शूड़ है लूवा